जम्मू कश्मीर के पुलवामा में तैनाथ CRPF के एक जवान और उसकी पत्मी ने आज मुरादाबाद SSP के सामने पेश होकर उनके एक डरोगा पर गंभीर आरोप लगाते हुई लिखित में शिकायत की है SSP अमित पाठक के सामने पेश होकर CRPF के जवान जस्वीर सिंग और उनकी पत्मी संगीता ने लिखित में शिकायत पत्र देते हुए आरोप लगाया कि कल उनके साथ कांट थाने के दरोगा कुलदीप और अन्य पुलिस कर्मियों ने अभधरता और मारपीट की और उन्हें तीन घंटे तक थाने में अवैद तरीके से हिरासत में रखा गया जिससे आहत होकर वो आज उक्त पुलिस कर्मियों की शिकायत करने के लिए पुलिस मुख्याले पहुँचे थे पीडित पक्ष के अनुसार घटना कल उस समय की है जब कांट ठाना चेतर के उमरी पुलिस चौकी इलाके से गुजरते हुए उनकी गाड़ी एक डीसीम से टकरा गई थी जिस मामले में वहाँ पर पैना दरोगा कुलदीप और अन्य पुलिस कर्मियों ने डीसीम को जाने दिया और उल्टे उनके साथ अबद्रता शुरू कर दी उन्हें गालिया दी गई और मार्पिट तक की गई और जबरदस्ती पुलिस जीप में बैठा कर कांट ठाने ले ग बताया कि वो लोग मूल रूप से अम्रोहा जनपत के नोगावा साधात चेत्र के रहने वाले हैं और कुछ समय पूर भी चुटी पर आए हैं उन्होंने उक्त दरोगा के खिलाक्त पुलिस कप्तान तहरीर दी है जश्वीर सिंग्ग को पुलिस के पास गये जो दरोगा हुआ जो इंचार्ज थे में उनके पास गये तो और बत्तमी जी करने लेगे हमारे साथ बत्तमी जी करी गाली गिलोज दिया और मतलब हमारी मेडम के साथ भी बत्तमी जी करी और रप्ते उप्ते मानने लगे हमें गाड़ी बेटा के कांट लेगे तीन-चार गंटे हमारे बच्चे जैना उमरी चोराई पह ऐसी बढ़े रहे रोते भी ब्याल के बच्चे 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 मंदब बच्चे तो हमारे उक शम्मीत कुलदीब कुमार का इस अंट्टी अप्रूदर ओंडर ओर बेफूफ विज्कुल बेफूर दरोगा बोलने की बिल्कुल भी तरीका नहीं यह उत्फोला तो पिल्कुल आता ही नहीं कि जी निमीन नम संगीता है तक ना तो कि अधिक निक ने विए भी साथ है यह कर दो कमसाधी में सहारे थे डुदालेशा काट के पासे डुदाल लख आम अमरी चुरहाई मेरी काड़ी वदै दक रहे गई डीशी हमत्या काया टक्कर मारे के लगया तो मैं दोलगा से कहां जाक पिर मेरे हजवेंट आया दूसरी गाड़ी से उतर के तो मेरे हजवेंट को मतलब गिरेवान पकड़के उन्हें गाड़ी में डाले के इस मतलब दारू पी रिखी है यह कर रखाया वगरा उसे तो भी जिए और हमें मतलब ठाने में लेके चड़े गए काट और हमारा बत्तमी क्या करेंगे तो कुछ नहीं करेंगे बड़ा तमीज से बोल तो सकते हो ना कि जी मैंने ऐसा मतलब ऐसा तो मोका ही नहीं मिला कहने का उन्होंनों पहले से गिरवान पकड़का उनको गाड़ी में मतलब धक्का देने लगे मैं यहीं चाहती हूं कि उसके साथ कानू निकार रहा ही हो और वह ऐसा किसी और के साथ ना करें आगे